दोस्तों नमस्कार, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। दोस्तों उत्तर प्रदेश में ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती प्रक्रिया में आवेदन फॉर्म को लेकर के अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही है और official अपडेट है, इसलिए आप सभी के साथ इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे इस महत्वपूर्ण जानकारी को। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें आगे की सही सटीक लेटेस्ट और official अपडेट पाने के लिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह वीडियो और देख लेते हैं ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती प्रक्रिया में आवेदन फॉर्म को लेकर के क्या बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है, क्या बीएसए का आदेश हुआ है जारी भर्ती प्रक्रिया को लेकर के, सब कुछ क्लियर करेंगे, पैसेंस पूर्वक वीडियो में अंत तक बने रहें। दोस्तों जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश में दस हजार छह सौ चौरासी पदों पर ECCE educator और पांच हजार तिरासी पदों पर स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटरों की नियुक्ति की जानी है। कुछ जिलों में इन भर्तियों की नियुक्ति प्रक्रिया को संपादित कराने के लिए सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन को लेकर के official विज्ञप्तियां जारी की जा चुकी हैं और वहां पर सेवा प्रदाता एजेंसी की चयन की प्रक्रिया अपने अंतिम चरण में है और बहुत जल्द वहां पर सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। हालांकि आप सभी लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश के सभी पचहत्तर जिलों में ये दोनों भर्तियां होनी है और इस बीच जो अब खबर निकलकर सामने आ रही है वो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही राहत भरी और सकारात्मक खबर है, क्योंकि जब अगस्त में इन भर्तियों के लिए official विज्ञप्तियां जारी हुई थी उसके बाद से अभी तक किसी भी जिले में आवेदन प्रक्रिया नहीं शुरू हुई है और इसको लेकर के इसमें आवेदन करने वाले आवेदक को इस भर्ती के आवेदन प्रक्रिया शुरू होने का अभी भी इंतजार है। लेकिन अब दोस्तों आप सभी को बता दें ये इंतजार आप सभी का बहुत जल्द समाप्त होने वाला है। इसी को लेकर के यहाँ पर official अपडेट जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की तरफ से निकलकर सामने आ रही है। क्या है खबर, उस पर नजर डाल लेते हैं, फिर आगे सारी चीजों को क्लियर करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हैं छियानवे केंद्रों में सेवा प्रदाता संस्था के जरिए ECCE educator की तैनाती करने की योजना है। इसके लिए प्रक्रिया शुरू करा दी गई है। भूपेंद्र नारायण सिंह जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की तरफ से स्टेटमेंट है। तो किस जिले से ये अपडेट है वहां पर देख लेते हैं विस्तृत जानकारी इस स्टेटमेंट के बारे में। तो दोस्तों आप सभी लोगों के सामने पूरी official खबर यहाँ पर है। को-लोकेटेड आंगनबाड़ी में बच्चों को पढ़ाएंगे एजुकेटर, लर्निंग कॉर्नर के रूप में चिन्हित तीन सौ उनसठ विद्यालयों में से छियानवे में रखे जाएंगे एजुकेटर। बच्चों को मिलेगी शिक्षा, सेवा प्रदाता संस्था के चयन को लेकर शुरू हुई प्रक्रिया। को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों में पढ़, पढ़ने वाले नौनिहालों को ECCE educator बच्चों को पढ़ाएंगे। बेसिक शिक्षा विभाग तीन सौ उनसठ ऐसे परिषदीय विद्यालयों में लर्निंग कॉर्नर तैयार करेगा जिनके परिसर में आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हो रहे हैं। इसमें चयनित छियानवे विद्यालयों में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों पर अब ECCE educator बच्चों को पढ़ाते नजर आएंगे। ECCE educator यानी प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा की तैनाती के लिए सेवा प्रदाता संस्था के चयन की प्रक्रिया शुरू की गई है। पर यहाँ पर देख सकते हैं, परिषदीय विद्यालयों के परिसर में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों में पंजीकृत बच्चों को पढ़ाने के साथ ही उन्हें खेलने व मौज मस्ती करने के लिए यह योजना बनाई गई है। विद्यालयों में परिसर विद्यालयों के परिसर में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों को को-लोकेटेड सेंटर की श्रेणी में रखा गया है। इन केंद्रों पर चार लर्निंग कॉर्नर सीखने यानी सीखने वाले कोने बनाए जाने की शासन की ओर से योजना संचालित की गई है। प्रत्येक को-लोकेटेड केंद्रों पर एक एक ECCE educator यानी प्रारंभिक बाल्यावस्था देखभाल एवं शिक्षा की तैनाती करने की योजना तैयार की गई है, जो बच्चों को शिक्षा देंगे। प्रथम चरण में ऐसे छियानवे केंद्रों का चयन किया गया है जिनमें सुविधाएं व संसाधन उपलब्ध हैं, तो बच्चों के संख्या अधिकता के आधार पर इनका चयन किया गया है। और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, शासन की ओर से जिले में कोलोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र वाले विद्यालयों में लर्निंग कॉर्नर तैयार करने के लिए चयन किया गया है। सामग्री खरीद के लिए धनराशि भी भेजी जा चुकी है। छियानवे केंद्रों में सेवा प्रदाता संस्था के जरिए ECCE educator की तैनाती करने की योजना है। इसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। भूपेंद्र नारायण सिंह बीएसए की तरफ से ये जानकारी शेयर की गई है। तो कुल मिलाकर के लगभग सभी जिलों में डीजी मैम के निर्देश के अनुसार सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो चुकी है। और यहाँ पर ये आप सभी लोगों के लिए official अपडेट थी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की तरफ से, इसलिए यहाँ पर यहाँ देख सकते हैं आगे लर्निंग कॉर्नर बनाने के लिए जारी हो चुके हैं उनतीस दशमलव एक एक लाख रुपए। बेसिक शिक्षा विभाग के तहत संचालित तीन सौ उनसठ ऐसे परिषदीय विद्यालयों में लर्निंग कॉर्नर तैयार किया जाएगा, जिसके परिसर में आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हो रहे हैं। शासन स्तर से इसके लिए उनतीस दशमलव एक एक लाख रुपए अवमुक्त कर दिए गए हैं। अवमुक्त धनराशि की से प्रति विद्यालय इक्यासी सौ दस रुपए की दर से धनराशि विद्यालय प्रबंध समितियों के खाते में भेज दी गई है। और आगे यहाँ पर व्यवस्था तैयार करने को लेकर के यह है लर्निंग कॉर्नर की व्यवस्था। क्या है लर्निंग कॉर्नर की व्यवस्था? तो नई शिक्षा नीति के तहत तीन से छह वर्ष के बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से दी जाएगी। इसके बाद उन्हें प्राथमिक विद्यालयों में प्रवेश मिलेगा। नौनिहालों को खेल खेल में ही पढ़ाई करने के लिए को लोकेटेड केंद्रों पर लर्निंग कॉर्नर चार चरणों में बनेगा। इसमें रीडिंग कॉर्नर, आर्ट कॉर्नर, किताब कॉर्नर और प्रदर्शन कॉर्नर होंगे। इसके लिए किचन सेट, डॉक्टर सेट, भोजन सेट, फ्रूट सेट, टेलीफोन सहित अन्य सामग्रियां खरीदी जाएंगी। जब बच्चों को यहाँ पढ़ने के लिए सामग्री जो उपलब्ध होगी, जब बच्चे यहाँ पढ़ने आएंगे तो उन्हें यह सामग्री देकर खेल और मौज मस्ती के माध्यम से पढ़ाई कराई जाएगी। तो को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों में ECCE educator भर्ती और छह से आठ तक के विद्यालयों में स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटरों की नियुक्ति को लेकर के प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। डायरेक्ट जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की तरफ से ये जानकारी थी, इसलिए official अपडेट होने की वजह से हमने आप सभी के साथ डिस्कस किए, क्योंकि हमने कहा है जब ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती में official अपडेट आएगी तभी आपको जानकारी चैनल के माध्यम से शेयर की जाएगी। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी सभी साथी फटाफट सेवायोजन पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन कर लें और जिनका रजिस्ट्रेशन हो गया है उनके लिए एक अगली प्रोसेस है, उसको हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये वीडियो काफी लंबा हो जाएगा अगर कंप्लीट प्रोसेस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो कुल मिलाकर के सभी साथी अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लें, सेवायोजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर लें, क्योंकि चीजें बिल्कुल क्लियर हो चुकी हैं। ये दोनों भर्तियां सेवायोजन पोर्टल पर ही आवेदन के लिए उपलब्ध होंगी और दोनों भर्तियों में आवेदन फॉर्म सेवायोजन पोर्टल के माध्यम से भरे जाएंगे। जिलेवार आवेदन के लिए लिंक एक्टिवेट किया जाएगा सेवायोजन पोर्टल पर। और जो लोग ये कह रहे हैं कि 20 नवंबर को सेवायोजन पोर्टल पर लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा आवेदन के लिए, तो दोस्तों अभी ऐसी कोई official या बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से जानकारी किसी को नहीं शेयर की गई है और अगर ऐसी कोई जानकारी दे रहा तो फर्जी, फेक और मनगढ़ंत जानकारी आप सभी को शेयर कर रहा है। official अपडेट और आवेदन फॉर्म की प्रक्रिया को लेकर के कोई भी जानकारी आएगी तो हम आप सभी को चैनल के माध्यम से सूचित करेंगे। एक और जानकारी शेयर की जा रही है कि तीन साल से पुरानी जो आईडी होगी सेवायोजन पोर्टल की, वो लोग आवेदन नहीं कर पाएंगे। क्या है इसकी सच्चाई, इसको जानते हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती को लेकर के बहुत सारे यूट्यूब चैनल, Telegram Channel और व्हाट्सएप ग्रुपों में जानकारियां शेयर की जा रही हैं और मोस्ट ऑफ द जो ये खबर देने वाले लोग हैं इनको इस भर्ती के बारे में कंप्लीट जानकारी नहीं है और इसलिए इस भर्ती को लेकर के बहुत सारी भ्रामक खबरें भी आप सभी के बीच में शेयर की जाती हैं, जिससे आप सभी लोग परेशान हो जाते हैं। अब यहाँ पर आप सभी को बताया जा रहा है कि तीन साल से अगर अधिक समय से आपने पुरानी सेवायोजन आईडी आपकी है तो आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप सभी लोगों ने सेवायोजन पोर्टल पर कई वर्ष पुरानी आईडी को भी जो है वेरीफाई कर लिया आधार नंबर से और आपका एजुकेशनल शैक्षिक योग्यता वगैरह भर के पूरी जानकारी फिलअप कर ली है और आपकी आईडी अगर वेरीफाइड हो गई है तो आपकी चाहे तीन साल पुरानी हो चाहे पांच साल पुरानी आईडी हो, आप आवेदन कर पाएंगे। लेकिन एक चीज यहां पर ध्यान रखना, अगर तीन से अधिक वर्ष से पुरानी आईडी है और आप लॉगिन करते हैं और शैक्षिक योग्यता भरते समय आपको सेशन एक्सपायर्ड का नोटिफिकेशन शो करता है सेवायोजन पोर्टल की तरफ से, तो आप अपने जो है जिला सेवायोजन कार्यालय पर संपर्क करके इस समस्या को समाधान करा करके आप उस पुरानी आईडी को भी वेरीफाई कराते हुए जो है आवेदन की प्रक्रिया में लगा सकते हैं और उसी आईडी के माध्यम से आप आवेदन कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी किसी भी भाई बहन को परेशान होने की जरूरी जरूरत नहीं, हर पॉइंट को क्लेरिफाई किया जाएगा चैनल के माध्यम से। तो आप चाहे नई आईडी के आधार पर आवेदन करें या पुरानी आईडी के आधार पर आवेदन करें, अगर आपकी आईडी में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं और आईडी आपके सेवायोजन पोर्टल के तरफ से वेरीफाइड कर दी गई है तो नई और पुरानी का कोई इसमें इशू नहीं, आप आवेदन कर पाएंगे। अब बहुत सारे भाई बहनों का प्रश्न आता है कि सर हम आवेदन करते समय ही सेवायोजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं? आप बिल्कुल रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन उस वक्त इतनी ये बिजी हो जाएगी सेवायोजन पोर्टल की साइट, तो आप सभी लोग आवेदन ही बड़ी मुश्किल से कर पाएंगे। तो ऐसे में किसी भी प्रकार की समस्या से बचने के लिए और आवेदन फॉर्म आपका छूटे ना, इस समस्या से बचने के लिए पहले ही सेवायोजन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर लें, जिससे आपको आवेदन फॉर्म भरते समय किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। और हो सकता है कि आवेदन की प्रक्रिया जब शुरू हो तो केवल वेरीफाइड सेवायोजन पोर्टल आईडी वाले ही आवेदन कर पाएं, और आप जब तुरंत सेवायोजन पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे तो इतनी जल्दी आपकी आईडी वेरीफाई नहीं होगी। और इसलिए आप सभी से कहना चाहेंगे कि अगर आप सभी लोग इस भर्ती में आवेदन करना चाहते हैं तो सेवायोजन पोर्टल पर आईडी सबसे पहले क्रिएट कर लें, और जैसे ही आवेदन के लिए लिंक एक्टिवेट होगा सेवायोजन पोर्टल पर किसी भी जिले के लिए, तो आप सभी को चैनल के माध्यम से या टेलीग्राम चैनल पर official अपडेट दे दी जाएगी। जो भी भाई बहन टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं, फटाफट वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप फटाक से जुड़ जाएं, क्योंकि हर छोटी जानकारी के लिए वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है। जब कोई बड़ी और महत्वपूर्ण अपडेट आएगी तभी वीडियो के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। बाकी छोटी-छोटी जानकारियां जो हैं वो टेलीग्राम चैनल पर शेयर करते रहेंगे और वहां जुड़ करके आप सही सटीक और official अपडेट प्राप्त करते रह सकते हैं। तो कुल मिलाकर के फर्जी खबरों से सावधान रहें, सतर्क रहें। official अपडेट के लिए हमारे चैनल से आप जुड़ सकते हैं, दोस्तों में शेयर कर सकते हैं, दोस्तों को भी चैनल से जोड़ें। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक बार लाइक का बटन दबा दीजिए। चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। इस महत्वपूर्ण वीडियो को अंत तक देखने वाले सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।